हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं thejobinfo. दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे Indian post payment bank ग्रामीण डाक सेवा की जो Vacancy निकाली गए हैं और एसएससी में भी आपको यहाँ पे हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के पोस्ट निकाले गए हैं और फेज यहाँ पे दसवीं एसएससी फेज टेन के लिए भी Vacancy निकाली गई है। बहुत ज़्यादा Vacancy निकाली गई, तो पूरा डिटेल से इन तीनों के लिए देखेंगे हम। पहले हम यहाँ पे देखेंगे Indian post payment bank ग्रामीण डाक सेवा के लिए। तो यहाँ पे जो पोस्ट निकाली गई है लगभग यहाँ पे 650 पोस्ट निकाली गई है और सभी ज़िला के लिए, सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग-अलग यहाँ पे Vacancy निकाली गई है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं अप्लाई करना है तो 10 मई से अप्लाई हो रहा है और यहाँ पे 20 मई तक लास्ट डेट यहाँ पे रखा गया अप्लाई करने के लिए। तो जल्दी से जल्दी आप अप्लाई कर सकते हैं। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 700 रुपया लगेगा अप्लाई करने के लिए और एससी एसटी पीएच कैंडिडेट हैं तो 700 उनका भी लगेगा। ऑनलाइन मोड में अप्लाई करना है, पेमेंट भी ऑनलाइन मोड में करना है। अब एज की बात करेंगे, यहाँ पे एज जो होनी चाहिए आपकी एज लिमिट मिनिमम 20 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम यहाँ पे 25 साल रखा गया है अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पे मिनिमम कहा जा रहा है कि आप देख सकते हैं 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, bachelor degree in any stream any recognise university in India with minimum 2 year experience as a Gramin Dak Sevak. तो ग्रामीण डाक सेवक के कार्य अब यदि कर रहे हैं, 2 साल का एक्सपीरियंस है, तभी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल Vacancy यहाँ पे 650 पोस्ट के लिए Vacancy निकाली गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये Vacancy जो है आप यहाँ पे स्टेट वाइज यहाँ पे डिटेल से दिए गए हैं कि आंध्र प्रदेश में कितनी Vacancy है, असम में कितनी Vacancy है, बिहार में आप देख सकते हैं यहाँ पे 76 पोस्ट निकाली गई है, दिल्ली में देख सकते हैं यहाँ पे 4 पोस्ट निकाली गई है और यहाँ पे हरियाणा में देख सकते हैं 12 पोस्ट निकाली गई है। इसी तरीके से कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान कितनी कितनी पोस्ट निकाली गई, किस स्टेट से आपको अप्लाई करना है, इसके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दिया गया है, बिलो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ से जाके डायरेक्ट आप अप्लाई इसमें कर सकते हैं। चलिए एसएससी के लिए देख लेते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे आपके SSC Delhi police head constable ministerial online form 2022 के लिए। तो यहाँ पे ये Vacancy जो निकाली गई है, इसमें पहले आपको इसमें दिखाएगा नहीं कि कितना पोस्ट है, क्योंकि एसएससी की Vacancy ऐसे ही निकलती है जो एसएससी की Vacancy होती है। अब इसमें अप्लाई करने के लिए 17 मई से अप्लाई होगा। आज है आपको 13 मई, 4 दिन बाद अप्लाई इसमें स्टार्ट हो जाएगा और ये 16 जून तक अप्लाई इसमें कर सकते हैं, यानी कि एक महीना तक अप्लाई कर सकते हैं। केवल यहाँ फीस यहाँ पे आपको अनरिजर्व और ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 100 रुपये लगेगा। SC ST and female candidate के लिए कोई फ़ी नहीं लगेगा। किसी भी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट हो, इनका कोई फ़ी यहाँ पे नहीं लगेगा अप्लाई करने के लिए।
मिनिमम एज यहाँ पे अप्लाई करने के लिए अठारह वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम पच्चीस वर्ष। और यहाँ पे S C S T O B C के लिए जो एज में रिलैक्सेशन दिया जाता है वो आपको वहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। ऑनलाइन इसमें अप्लाई देखिए सत्रह मई से होगा, तो आप इस वेबसाइट को नोट कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में तो लिंक रहेगा ही, वहाँ से भी जाकर डायरेक्ट आप अप्लाई कर सकते हैं। अब लास्ट जो Vacancy निकाली गई है एसएससी सिलेक्शन पोस्ट फेज टेन के लिए, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फेज टेन के लिए जो Vacancy निकाली गई है और ये भी एसएससी की Vacancy है। इसमें आपको ज़्यादा Vacancy निकाली गई है, करीब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो हज़ार पैंसठ पोस्ट के लिए Vacancy निकाली गई है। तो हम डिटेल से इसके बारे में देख लेते हैं। बारह मई से अप्लाई हो रहा है फॉर्म और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक महीना तक फॉर्म अप्लाई होगा, तेरह जून तक अप्लाई होगा। और यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे अप्लाई करने के लिए form general E W S O B C candidate के लिए। और जो एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट हैं इनका कोई यहाँ पे फ़ी इनको नहीं देना अप्लाई करने के लिए। इसके बाद एज हम देखेंगे, यहाँ पे मिनिमम एज अठारह वर्ष है, मैक्सिमम एज यहाँ पे तीस वर्ष है अप्लाई करने के लिए। और देखिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन कहा जा रहा है कि यदि मैट्रिक लेवल के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे टेंथ यहाँ मांगा जा रहा है। इंटरमीडिएट लेवल पे अप्लाई करेंगे तो इंटरमीडिएट का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। ग्रेजुएट लेवल पे यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ग्रेजुएट लेवल यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए। तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट से आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो अप्लाई इसमें आसानी से कर सकते हैं। अब यहाँ पे रीजन भी दिया गया है कि किस रीजन में अप्लाई करेंगे। यहाँ पे सेंट्रल रीजन है और मध्य प्रदेश एम पी आर है, नॉर्थ रीजन है, एन आर दिल्ली के लिए है और आपको ईस्टर्न रीजन कर्नाटका कर्नाटका रीजन है। अब सब रीजन जिस रीजन में आप आते हैं उस रीजन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ से लिंक आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, यहाँ से जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, online form भर सकते हैं।